अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बनाने जा रहे हैं बेकेट पास्ता और वो भी हम कढ़ाई में बनाएँगे। बहुत ही इजी तरीका है बनाने का, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। पहले हम यहाँ पे 500 ग्राम पास्ता के लिए एक लीटर पानी उबालने के लिए रखेंगे। उसमें हमने एक चम्मच ऑयल और आधा चम्मच नमक डाल दिया है। ऑयल हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि पास्ता चिपके नहीं। पानी में जब उबाल आएगा उसके बाद ही हम इसमें पास्ता ऐड करेंगे। देखिए हमने पास्ता ऐड कर दिया है और ये हमारा पास्ता बॉईल हो चुका है। आप चेक कर सकते हैं नाइफ़ की मदद से, अगर बीच में आपको वाइट स्टार्च दिखे मतलब कि पास्ता रेडी नहीं है और ज़्यादा बॉईल करें। यहाँ पे पास्ता हमारा रेडी हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेंगे और जो बचा हुआ पानी है उसको हम यूज़ करेंगे, उसको साइड में रखेंगे। आप पास्ता में वापस थोड़ा सा ऑयल लगा के रख सकते हैं क्योंकि वो चिपके नहीं। यहाँ पे थोड़ी सी हमने सब्ज़ी ली है, half onion, two chilli green और थोड़ी लहसुन की कली रखी, गाजर, कैप्सिकम और थोड़ी सी मकाई। आपको जो वेज अच्छा लगे वो आप ले सकते हैं। यहाँ पे हमने पैन में टू स्पून ऑयल लिया है, उसमें हमने गार्लिक क्रश किया हुआ डाला था, बस उसको थोड़ा सा सॉटेड किया। बाद में हमने अनियन और ग्रीन चिली भी ऐड कर दी थी। ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है। बाद में हम गाजर और कॉर्न भी ऐड कर देंगे, बारीक चॉप किए हुए, और अच्छे से सॉटेड करेंगे। बाद में हम इसमें कैप्सिकम भी ऐड कर देंगे और थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे, जिससे कि स्मूथ सब्जी हो जाए। यहाँ पे हमने पास्ता भी इसमें मिला दिया है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, ओरेगानो, आपके पास जो भी सीजनिंग हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ पे red chilli sauce, green chilli sauce भी ऐड कर सकते हैं टेस्ट के मुताबिक। जी हमारा पास्ता हो गया है। अब हम सॉस के तरफ चलते हैं। यहाँ पे मैंने ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, ओरेगानो, चीज़ और बटर। यहाँ पे टू स्पून जितना बटर लिया है, इसको मेल्ट करेंगे। जितना हम बटर लेंगे उतना ही हम मैदा भी लेंगे। अच्छे से मेल्ट होने के बाद इसमें हम मैदा ऐड कर देंगे। मीडियम आंच पे रखना है जिससे कि मैदा जल न जाए। बस थोड़ा सा ही पकाना है मैदा को बटर में।
बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए। इसको अच्छी तरह से हम मेल्ट करेंगे चम्मच की मदद से। और जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे दो कप मिल्क लिया है। आप चाहे जितना आपको सॉस चाहिए उतना आप मिल्क ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स करें इसे, क्योंकि लम्स रह गए तो फिर हमारी सॉस अच्छी नहीं बनेगी। अब इसमें हम थोड़ा सा मिल्क ऐड करेंगे, दूध ऐड करेंगे। इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और वापस हम थोड़ा सा इसमें मिल्क ऐड कर देंगे। थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करें और अच्छे से मिलाएं। घुल जाना चाहिए इसमें मैदा। अब लास्ट में हम जितना भी मिल्क डालना है वो हम इसमें डाल देंगे। आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको सॉस कैसी चाहिए, गाढ़ी चाहिए या थोड़ी सी पतली चाहिए। जो बचा हुआ दूध है वो हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही धीमी आंच पे रखेंगे गैस को अभी हम। इसमें टेस्ट के लिए हम ब्लैक पेपर यूज़ करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे भी आप ग्रीन चिली सॉस या रेड चिली सॉस ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी भी जल्दबाजी नहीं करनी है, हम आराम से सॉस बनाना है। देखिए ये बिल्कुल बहुत ही स्मूथ सॉस बनी है। अब इसमें हमें जो मसाले, जो टेस्ट के लिए हमें ऐड करना है वो ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं ब्लैक पेपर ले रही हूँ हाफ स्पून जितना। थोड़ा सा ओरेगानो ऐड करेंगे, जो भी आपके पास सीजनिंग अवेलेबल हो वो आप ऐड कर सकते हैं इसमें। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नमक हम थोड़ा सा यूज़ करते हैं क्योंकि जो पास्ता का पानी बचा हुआ है उसमें भी नमक है। यहाँ पे मैं चीज़ चीज़ क्यूब ऐड कर रही हूँ। आप ग्रेटेड चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे बहुत कम मैंने चीज़ लिया है, आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं और चीज़ बगैर का सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो पास्ता से बचा हुआ पानी था वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया है और ये हमारा सॉस रेडी हो चुका है। हमें जिस बाउल में बेकेट करना है पास्ता, उस बाउल में हमने सॉस पहले स्प्रेड किया, बाद में हमने पास्ता डाला। आप जिसमें केक बेक करते हैं वो भी आप ले सकते हैं या कोई भी जो आपके पास बर्तन हो वो आप ले सकते हैं।
पास्ता डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा टेस्ट के लिए यहाँ पे मैं केचप थोड़ा सा ऐड करती हूँ इसमें। अगर आपको पसंद है तो आप भी यूज़ करें। वापस हम इसमें वाइट सॉस स्प्रेड कर देंगे। मोज़रेला चीज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको जितना चीज़ यूज़ करना है आप उतना ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने ब्लॉकेट चीज़ भी लिया है, जो क्यूब्स करके लिया है मैंने। दोनों चीज़ इस्तेमाल की हुई है यहाँ पे। और थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए और अच्छा लुक देने के लिए हमने रेड चिली पाउडर भी स्प्रिंग किया है। ये कढ़ाई ली है और इसको हमने प्री हीट होने के लिए रख दिया था। और इसको मीडियम आंच पे हम अच्छे से नमक लगाया है कढ़ाई पर, उस पर छोटी सी प्लेट रखी है जो मैं केक बनाती हूँ, शायद आपको पता होगा। और इसको पंद्रह मिनट के लिए हमें मीडियम आंच पे बेक होने के लिए रख देना है। आफ्टर पंद्रह मिनट देखेंगे हम, माशाअल्लाह से बहुत ही बेहतरीन खुशबू आ रही है और बहुत ही अच्छा बेक हो चुका है। आप भी ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही लाजवाब बना था ये backedpasta। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe to my channel and like my recipe. Thank you for watching.